नमस्कार कक्षा 8 exercise 2.5 question number 6 हम इसका कर रहे हैं रैक्षी समीकरन को हल करना है हमारे पास है m-1 upon 2 बराबर 1- m-2 upon 3 आए इसे हल करते हैं सबसे पहले बच्चो हमें इसमें क्या देखना है कि m वाली रखमें बराबर के एक तरफ लेओ बिना m वाली रखमें दूसरी तरफ इसमें आप देखें ये भी m वाली रखम है इस रखम में भी m है इस रखम में भी m है सिरफ एक ये रखम है जिसमें m नहीं है ठीक है तो ये M यहाँ पर ही है यानि बराबर के left पर ही है minus M minus 1 upon 2 भी बराबर के left side पर ही है यह minus है M minus 2 upon 3 लेकिन जब यह बराबर से इधर आएगा तो यह जो निशान minus का है यह बन जाएगा plus यह बन गया M minus 2 upon 3 कई बच्चे सोचेंगे कि यह भी minus का plus होगा no क्योंकि यह यह जो minus है इस पूरी रकम के साथ था तो जब यह रकम उधर गई तो यह बाहर वाली रकम का ही plus बन गया बराबर अब बराबर के उधर क्या बच गया 1 अब देखे सारी M वाली रकमे left side पर है बिना M वाली रकम राइट side पर है अब हम इसे हल करेंगे सबसे पहले इसके नीचे कुछ नहीं है तो 1 1, 2 और 3 का जो लगुत्तम आएगा वो आएगा 6 अब हमें इसे हल करना है आप पिछले स्वालों में भी ऐसा समझा है दुबारा समझ लीजिए 1, 2 और 3 का लगुत्तम आया 6 अब हम क्या करेंगे 6 को नीचे वाली हर से भाग करेंगे जो आप सर आएगा उसको उपर गुना करेंगे 6 को 1 से भाग किया तो आया 6 6 को उपर M से गुना किया तो हमार पास आगया 6 आगे है माइनस तो माइनस दुबारा देख लीजिए यह जो माइनस है ये इस पूरी रकम के साथ है ठीक है चे को 2 से भाग किया 3 3 उपर M-1 से गुना होगा 3 उपर M-1 से गुना होगा प्लस का निशान है तो 6 को 3 से भाग करके आया 2, 3 दुनी 6 6 को 3 से भाग करके आया 2 2 उपर M-2 से गुना हो जाएIFA बराबर वहां इतना है ये समझाया बच्चो अगर नहीं समझाया ना बच्चो इस लाइन को थोड़ा वीडियो को रिवाइंड करके दुबारा देखिएगा अगले स्टेप में देखिए वान यहां पहले से है छे यहां इनके साथ बहाग हो रहा है उधर जाके क्या हो जाएगा गुना हो जाएगा तो यह बटे वाला 6 तो चला गया बाकी जो बचा उसे हम हल करेंगे देखे कैसे 6M उसे को लिखा 6M माइनस 3 गुना M हो गया माइनस 3M माइनस इंटू माइनस हो गया प्लस 3 एकम 3 प्लस दो गुना M होगा प्लस टू M प्लस इंटू माइनस माइनस दो दूनी चार ये हमारे पास पूरी लाइन आगे अगले स्टेप में हम क्या करेंगे M वाली रखमे लेफ्ट साइड पे शोड़ देंगे बिना M वाली रखमे उधर ले जाएंगे तो राइट साइड पर देखे ये है छे लेफ्ट साइड से बिना M वाली रखमे उठाओ ये है प्लस तीन उधर आके हो गया माइनस तीन ये है माइनस चार उधर आके हो गया प्लस चार इनके साथ M नहीं था इसलिए इनको उधर ले गए यहां क्या बच गया छे M माइनस तीन M छे में से तीन निकाले तीन M प्लस दो M तीन प्लस दो कितना हो गया पाच M यहां लिखता हूँ जोड़ा सफास के इसको दुबारा समझ ले ना बच्चो कई बच्चो को समझ नहीं आता है कि पाच कहां से आ गया ऊपर तो कहीं था नहीं दुबारा देखिए छे M माइनस तीन M छे में से तीन निकाले तीन तीन M प्लस दो M पाच M यह प्लस थी था उधर आके माइनस 3 हो गया यह माइनस 4 था उधर आके प्लस 4 हो गया आगे इसे आगे हल करें 5 m बराबर 6 में से 3 माइनस किया 3 में 4 प्लस किया 7 तो यह आगया 7 यहाँ से m किसके बराबर आजाएगा 7 यहाँ पहले से है 5 m के साथ गुना हो रहा उधर जाके हो जाएगा भाग तो देखिए यह हमारे पास एक रैकिक समिकरन थी M में और हमने इसे हल करके M का मान कितना निकाल दिया है साथ बटा पांच कितना निकाल दिया है साथ बटा पांच निकाल दिया है और रैकिक समिकरन को हल करने का यही मतलब होता है कि जो भी चर है चर थी M M का मान गयात करो वो हमने निकाल दिया आशा करता हूँ ये वीडियो आपको समझाया होगा यदि समझाया तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजेगा आपके लाइक से ही हमें और मेंनत से वीडियो बनाने का हौसला मिलता है धन्यवाद